गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरे चैनल DIVINE HEALTH पर आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों, चलिए आज आप और हम एक दिलचस्प यात्रा पर चलते हैं और जानते हैं कॉफ़ी के इतिहास से लेकर के ब्लैक कॉफ़ी पीने से होने वाले फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि कॉफ़ी कैसे हमारे जीवन का हिस्सा बने और ब्लैक कॉफ़ी पीने से हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट हो सकते हैं। कॉफ़ी की शुरुआत 9वीं सदी में इथियोपिया के एक छोटे से गांव से मानी जाती है। यहाँ के एक चरवाहे ने देखा कि उसकी बकरियां कॉफ़ी के बीज खाने के बाद अधिक सक्रिय हो जाती थी और इस घटना से ही कॉफ़ी के इतिहास की शुरुआत हुई। 10वीं सदी में कॉफ़ी यमन में काफ़ी लोकप्रिय हो चुकी थी। इसके बीज को भूनकर, पीसकर, उबालकर एक पेय के रूप में यूज किया जाता था। 15वीं सदी में कॉफ़ी मक्का और मदीना में भी काफ़ी लोकप्रिय हो गई और धीरे-धीरे पूरे अरब जगत में ये फैल गई। 17वीं सदी के आसपास कॉफ़ी यूरोप में भी पहुंच गई। पहला कॉफ़ी हाउस वियना में खोला गया और जल्द ही पूरे यूरोप में कॉफ़ी हाउस का चलन बढ़ गया। और वर्तमान समय में कॉफ़ी केवल एक पेय ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक और सामाजिक प्रतीक भी बन चुकी है। चाहे वह अमेरिका हो, यूरोप हो, एशिया हो, अफ्रीका हो या फिर भारत हो, कॉफ़ी का उपयोग, उसका चलन हर जगह पे देखा जा सकता है। स्टारबक्स, डंकिन और अन्य अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी चेन ने कॉफ़ी के सेवन को एक वैश्विक ट्रेंड बना दिया है। यूँ तो कॉफ़ी दूध के साथ ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है, लेकिन वर्तमान समय में ब्लैक कॉफ़ी का चलन उसके फ़ायदों की वजह से काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। ब्लैक कॉफ़ी पीने से कई हेल्थ बेनिफिट होते हैं क्योंकि इसमें शुगर और कैलोरी की काफ़ी कम मात्रा होती है, जिससे वजन घटाने में सहायक होती है। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं और हमारी इम्यूनिटी को भी मजबूत करते हैं। साथ ही ब्लैक कॉफ़ी पीने से इसमें जो कैफीन होता है वो हमारे दिमाग की ताजगी और सतर्कता दोनों को बढ़ा देता है। यह हमें इंस्टेंट एनर्जी देने का काम करता है और हमारी मानसिक एकाग्रता को भी बढ़ा देता है। साथ ही ब्लैक कॉफ़ी का सेवन करने से हमारे डाइजेशन में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखा गया है, क्योंकि इसमें पेट में जो पाचक रस होते हैं उसको उत्तेजित करने का काम ये कॉफ़ी करती है, जिससे हमारा खाना अच्छे से डाइजेस्ट होता है और हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम भी हेल्दी रहता है। कुछ स्टडीज़ के अनुसार ब्लैक कॉफ़ी हृदय रोगों के जोखिमों को भी कम कर सकता है। यह हमारे ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखने में मदद करता है और साथ ही हमारे हार्ट को भी हेल्दी बनाए रखता है। तो फ्रेंड्स, ये थी ब्लैक कॉफ़ी पीने से उससे मिलने वाले फ़ायदों के बारे में थोड़ी सी जानकारी। तो फ्रेंड्स, अगर आप दूध वाली कॉफ़ी को नहीं पीना चाहते हैं और अगर आप ब्लैक कॉफ़ी के फ़ायदों को लेना चाहते हैं तो आपके लिए dxn lingzhi black coffee एक बहुत ही अच्छा और हेल्दी ऑप्शन हो सकता है।
डीएक्सन ब्लैक कॉफ़ी एक इंस्टेंट कॉफ़ी है, जिसे उच्च गुणवत्ता वाले कॉफ़ी बीन्स के साथ में बनाया गया है। साथ में इसमें गैनोडर्मा, जिसे हम किंग ऑफ हर्ब कहते हैं, और ये इतनी पावरफुल हर्ब है जिसमें 400 से भी ज़्यादा एक्टिव एलिमेंट पाए जाते हैं। ये गैनोडर्मा हमारे बॉडी में सेल्स लेवल पे काम करता है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और हमारे बॉडी से टॉक्सिन्स को बाहर निकालने का काम करता है। यानी कि हमारे बॉडी डिटॉक्सिफाई भी अच्छे से होती है और हमारे शरीर में ऑक्सीजन की सप्लाई भी बराबर होती है, और ये दोनों चीज़ें होने के कारण हमारा शरीर हमेशा हेल्दी बना रह सकता है। तो डीएक्सएन लिंगजी ब्लैक कॉफ़ी में टू इन वन कॉफ़ी में कॉफ़ी बीन्स के साथ में गैनोडर्मा लूसिडम मिलाया गया है, जिसके कारण ये बहुत ही अच्छे परिणाम हमें देती है और काफ़ी हेल्थ बेनिफिट भी हमें मिलते हैं। और ये काफ़ी स्वास्थ्य और वेलनेस समुदाय में एक संभावित लाभों के कारण काफ़ी लोकप्रिय भी हो चुकी है। वर्तमान समय में कई ऐसे देश हैं जैसे दुबई, मलेशिया, पेरू, थाईलैंड, इसके अलावा भी अन्य कई ऐसे देश हैं जहां पर dxn lingzhi black coffee का सेवन अत्यधिक मात्रा में किया जाता है। तो आइए जानते हैं कि DXN two in one lingzhi coffee को इस्तेमाल करने से हमें क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट मिलते हैं। इस लिंगजी कॉफ़ी का सेवन करने से हमारी एनर्जी में काफ़ी अच्छी वृद्धि होती है। ये कॉफ़ी अन्य कॉफ़ी की तरह एनर्जी तो देती ही है, लेकिन इसमें कैफीन की मात्रा काफ़ी कम है, जिसके कारण यह हमें नुकसान नहीं देती है और बहुत अच्छी हेल्थ बेनिफिट देती है। साथ ही इस कॉफ़ी में एंटीऑक्सीडेंट है, क्योंकि dxn lingzhi coffee में गैनोडर्मा मिलाया गया है और गैनोडर्मा एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट के रूप में जाना जाता है, जो हमारे शरीर में हानिकारक फ्री रेडिकल्स को निष्क्रिय करने में हमारी मदद करता है। तो जब हम कॉफ़ी का नियमित सेवन करते हैं तो हमारी इम्यूनिटी को भी ये अच्छा बनाए रखता है, और जब हमारे शरीर की इम्यूनिटी मजबूत रहती है तो हमारा शरीर बीमारियों से लड़ने में भी सक्षम हो जाता है। साथ ही लिंगजी कॉफ़ी का सेवन करने से हमारे मानसिक तनाव को भी काफ़ी हद तक कम करने में हमारी मदद करती है, क्योंकि इसमें गैनोडर्मा भी है, साथ में कॉफ़ी बीन्स है, जो हमारे मानसिक तनाव को कम करके हमारे माइंड को रिलैक्स देने में काफ़ी मदद करती है। साथ ही ये कॉफ़ी हमारे ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करने में काफ़ी मदद करती है। तो अगर हमें डायबिटीज़ है तो हम अगर इसका सेवन करते हैं तो इसे क्योर करने में मदद करती है, और अगर नहीं है तो हम लंबे समय तक अपने ब्लड शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। इस lingzhi two in one coffee को डाइजेशन के लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल माना गया है, क्योंकि इसे पेट के लिए हल्का माना जाता है और कुछ लोग इसको पीने के बाद बेहतर पाचन की भी रिपोर्ट देते हैं कि इसको पीने से उनका डाइजेशन अच्छा हो गया है। साथ ही इस लिंगजी कॉफ़ी का नियमित सेवन करने से वजन को कंट्रोल करने में भी काफ़ी हेल्प होती है। कुछ लोग ये मानते हैं कि इसमें कैलोरी कम होती है, जो हमारे मेटाबॉलिज्म को बढ़ावा देने में मदद करती है, जिसके कारण वजन को कंट्रोल करने में भी मदद मिलती है।
साथ ही जब हम लिंगजी कॉफ़ी का नियमित सेवन करते हैं तो क्योंकि ये हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव करता है, जिसके कारण हमें अगर प्राइमरी एस्थमेटिक एलर्जी है या हमें साइनस का प्रॉब्लम है या माइग्रेन का इनिशियल स्टेज है, इन बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को हम इनिशियल स्टेज पे छोटे लेवल पर ही क्योर करने में ये काफ़ी हमारी बहुत हद तक मदद कर सकती है। तो अगर हम इसका नियमित सेवन करते हैं तो अगर हम इन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं या शुरुआत हुई है तो हम इन्हें शुरुआत में ही कंट्रोल कर पाते हैं। तो दोस्तों, यह थी कॉफ़ी के इतिहास की यात्रा और D X N lingzhi black coffee के फायदों के बारे में जानकारी। दोस्तों, ये lingzhi two in one coffee ganoderma coffee के नाम से भी प्रसिद्ध है, प्रचलित है, जिसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं और जब आप इसका रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट देखने को मिलेंगे। साथ ही ये कॉफ़ी जो है वो इसमें, इसके अंदर 20 छोटे-छोटे पाउच के रूप में उपलब्ध है, जो बहुत ही आसानी से कैरी की जा सकती है। चाहे हम ट्रेवल में हों या किसी मीटिंग सेमिनार में हों, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ईजी टू यूज़ है, ईजी टू मेक है। हम इसे गर्म पानी के साथ में कॉफ़ी को ऐड करेंगे और हमारी ब्लैक कॉफ़ी बन करके तैयार हो जाएगी और हम एक बेहतरीन कॉफ़ी का आनंद ले पाएंगे। तो दोस्तों, यह थी कॉफ़ी के इतिहास की यात्रा और D X N lingzhi black coffee के फ़ायदों के बारे में जानकारी। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी और आप अपने दिनचर्या में इसे ज़रूर शामिल करना चाहेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। अगर आप कॉफ़ी के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहें और ऐसे ही अधिक रोचक विषयों की जानकारी प्राप्त करते रहें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।